आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, the question is, in the path of a uniform light beam of large cross section area and intensity I, a solid sphere of radius r which is perfectly reflecting is placed. Find the force exerted on this sphere due to this due to the light beam. तो देखो ऐसा है कि हमें निकालना है क्या फोर्स जो इस स्फीयर पर लग रहा होगा इस लाइट बीम के द्वारा। ओके, और लाइट बीम के बारे में कुछ जानकारी दे रखी है कि ये इंटेंसिटी आई से आके इस पे अटैक कर रही है और क्रॉस सेक्शन जो है वो बहुत बड़ा है, लार्ज एरिया है। ठीक है, तो देखो ऐसा है कि मान लीजिए ये हमारा स्फीयर है, ठीक है, स्फीयर है और इस पे लाइट आके पड़ रही है, लाइट की बीम्स आके पैरेलल एक दूसरे के सब आके पड़ रही होंगी, इस तरह से इंसिडेंट कर रही हैं मान लीजिए। ठीक है, तो एक बात हम लोग जानते हैं कि ये इंटेंसिटी आई से ड्रॉप कर रही हैं। अब इंटेंसिटी का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, वो क्या होता है, पावर अपॉन एरिया होता है, ये तो हम जानते हैं। अच्छा, पावर को हम लोग क्या लिख सकते हैं, force into velocity upon area. ये पावर को हमने क्या लिख लिया, फोर्स इंटू वेलोसिटी लिख लिया। तो यहाँ से देखो फोर्स क्या आ जाता है, क्योंकि हमें फोर्स निकालना है तो यहाँ से फोर्स निकाल लेते हैं, क्या आ जाता है, intensity into area upon velocity. Okay, तो इंटेंसिटी तो आई से यहाँ पे अटैक कर रही है और इनकी वेलोसिटी कितनी है ये हमें दे रखा है कि, क्योंकि ये लाइट है तो इसकी वेलोसिटी जो होगी वो सी के बराबर होगी, स्पीड ऑफ लाइट तो ये सी होती है, तो ये क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ओके, अब हमें एरिया निकालना है, तो ये हमें पता करना है कि ये कितने एरिया पे जाके बीम जो है वो लाइट कर रही होंगी, मतलब प्रकाश डाल रही होंगी, फोर्स लगा रही होंगी कितने एरिया पे, हमें ये पता करना है। तो इसका अगर आप प्रैक्टिकली अगर देखो तो आप इसका एरिया जो है वो प्रोजेक्शन से बना सकते हो। कैसे, देखो अगर आप जानते हो कि एक कोई लाइट्स हम लोग डालें किसी एक छोटे से बॉल पे, तो और उसका हम लोग उसकी परछाई शैडो बनाए, तो उसका शैडो अगर मान लीजिए यहाँ पीछे दीवार होगा तो उस पर अगर शैडो बना दे तो वो शैडो कुछ एक सर्कुलर होगा। ठीक है, अगर इसका रेडियस आर है तो वह भी इसी रेडियस आर का एकदम एग्जैक्ट सर्कुलर पाथ यहाँ पे एक शैडो ब्लैक कलर का बन जाता है।
तो ये पता चल सकता है कि अगर ये जितना लाइट पड़ रही होगी उतनी ही एरिया यहाँ पर बन रहा होगा। ओके, ये आपने देखा भी होगा कि ये एकदम सर्कुलर इसका शैडो बनता है, ठीक है। तो उतना ही एरिया यहाँ पे हमें चाहिए जितना पे फोर्स लग रहा होगा। तो ये एरिया हम कितना कह सकते हैं, ये एरिया पाई आर स्क्वायर के बराबर होगा। तो यहाँ पुट कर देते हैं, इंटेंसिटी आई है, एरिया पाई आर स्क्वायर है, अपॉन में सी इसकी वेलोसिटी है। ओके, तो फोर्स हमारा ये आ जाता है। Okay, so this is the answer. और यही हमसे पूछा गया था, the force exerted on this sphere due to the light beam. तो लाइट बीम के द्वारा इतना फोर्स लगाया जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।